नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। दो कलमों अथवा पांच पेंसिलों का मूल्य दस रुपया है, तो चार कलमों और चार पेंसिलों का मूल्य क्या होगा? देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, दो कलम, दो कलम का मूल्य कितना है? दस रुपया, और पांच पेंसिल का मूल्य कितना है? दस रुपया। यानी आप दो कलम खरीदते हैं तो उसका दस रुपया लग रहा है, और पांच पेंसिल खरीदते हैं तो उसका भी दस रुपया लग रहा है। तो कहता है चार कलम और चार पेंसिल का मूल्य क्या होगा। तो चलिए इसको हल करते हैं। चूंकि दो कलमों का मूल्य कितना दिया हुआ? दस रुपया, दस रुपया, इसलिए एक कलम, एक कलम का मूल्य मतलब कीमत, कीमत कहें दाम कहें एक ही बात है। एक कलम का मूल्य, दो कलम का दस, तो एक कलम का ये दो से भाग दे देंगे इसको, तो कितना आ जाएगा? देखिए दस बट्टा दो, तो इसको काटेंगे कितना आएगा? पाँच रुपया, यानी एक कलम का पाँच रुपया। ठीक है, दो पंचे दस, पाँच रुपया एक कलम का निकल गया। अब देखिए क्वेश्चन क्या करे, चार, चार कलमों का, इसलिए चार कलमों का मूल्य, एक कलम का पाँच है तो चार कलम का पाँच गुना चार बराबर बीस रुपये, यानी चार कलमों का मूल्य कितना हो गया? बीस रुपये। पाँच गुना चार लिखें, चार गुना पाँच एक ही होगा। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। अब चूंकि पांच पेंसिलों का मूल्य, देखिए पांच पेंसिलों का मूल्य दस रुपये, इसलिए एक पेंसिल एक पेंसिल का मूल्य यानी दाम या कीमत, एक पेंसिल का कीमत कितना हो जाएगा? देखिए पाँच पेंसिल का दस, तो दस को पाँच से भाग दे देंगे तो पाँच दूनी दस, कट गया दो रुपया, यानी एक पेंसिल का मूल्य दो रुपया। इसलिए चार पेंसिल का, चार पेंसिलों का मूल्य तो दो गुना चार बराबर आठ रुपया। देखिए आठ रुपया निकल गया चार पेंसिलों का। क्वेश्चन क्या कर रहा है, चार कलम और चार पेंसिल का मूल्य, यानी दोनों को जोड़ देंगे तो कितना होगा, इसलिए चार कलमों प्लस चार पेंसिलों का मूल्य देखिए क्या हो जाएगा, यानी बीस रुपया है चार कलमों का मूल्य और चार पेंसिलों का आठ रुपया, तो जोड़ देंगे बीस और आठ अट्ठाईस रुपया, यानी चार कलम और चार पेंसिल का कुल मूल्य कितना आ गया, अट्ठाईस रुपया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। तीन कलमों और पांच पेंसिलों का मूल्य चौदह रुपया है, तो बारह कलमों और बीस पेंसिलों का मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए चूंकि तीन कलमों प्लस पांच पेंसिलों, पांच पेंसिलों का मूल्य, यानी तीन कलम और पांच पेंसिल दोनों को जोड़ के मूल्य दिया हुआ कितना, चौदह रुपया। ठीक है, अब ये मालूम नहीं तीन कलम का कितना और पांच, दोनों को मिला के दिया हुआ है चौदह रुपया। तीन कलमों और पांच पेंसिलों का मूल्य चौदह रुपया। इसलिए क्वेश्चन क्या करा, बारह कलमों और बीस पेंसिलों का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो देखिए तीन कलमों प्लस पांच पेंसिलों को चार से गुना कर देंगे, क्या हो जाएगा, देखिए चार तिया बारह और चार पंचे बीस पेंसिलों का मूल्य, यानी चौदह गुना कितना, चार, चौदह चौका छप्पन रुपया। देखिए यहाँ कितना है, तीन कलम पाँच पेंसिल, इसको चार से गुना कर दिए, इसको गुना करेंगे तो कितना होगा, चार तिया बारह, इसको गुना करेंगे तो कितना होगा, चार पंच बीस। तो देखिए बारह प्लस बीस, ये तो क्वेश्चन कर रहा बारह कलमों और बीस पेंसिलों का मूल्य। तो देखिए अगर इसका मूल्य ध्यान से देखिए, तीन और पाँच, इसका मूल्य दिया हुआ चौदह रुपया और यहाँ कितना है चार, तो देखिए चार से गुना होगा, चार गुना चौदह कितना होगा छप्पन, तो यहाँ लिखे छप्पन रुपया, ठीक है। तो यानी बारह कलमों और बीस पेंसिलों का मूल्य कितना हो गया, छप्पन रुपया, ठीक है। अब देखिए यहाँ एक मन में एक सवाल उठेगा कि यहाँ बारह कलम है और यहाँ बीस कलम है, तो इस तरह चार से गुना कर दिए, लेकिन अगर यहाँ तेरह कलम रहता तब क्या करते। देखिए अगर यहाँ तेरह कलम रहता तो इस तरह का क्वेश्चन ही नहीं बनेगा, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना, अगर इस कलम और पेंसिल में दोनों में से किसी एक का मूल्य क्वेश्चन में दिया हुआ रहता, या तो कलम का मूल्य या तो पेंसिल का मूल्य, तभी यहाँ अगर तेरह रहेगा तो उसका हल होगा, नहीं तो इस तरह दिक्कत है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, कमला आठ किग्रा सेब एक सौ बीस रुपया में खरीदती है, वह नब्बे रुपया में कितना सेब खरीद खरीदेगी। देखिए चलिए इस क्वेश्चन को हल करते हैं। चूंकि एक सौ बीस रुपया में आठ किग्रा मतलब किलोग्राम, किलोग्राम को शॉर्ट में किग्रा लिखते हैं, आठ किग्रा सेब मिलता है, ठीक है। देखिए चूंकि एक सौ बीस रुपया में आठ किग्रा सेब मिलता है, इसलिए एक रुपया में, एक रुपया में आठ बट्टा बीस, आठ बट्टा एक सौ बीस यानी किग्रा सेब मिलेगा, ठीक है। देखिए एक रुपया में आठ बट्टा एक सौ बीस किग्रा सेब मिलेगा, इसलिए नब्बे रुपया में, नब्बे रुपया में, देखो रुपया को शॉर्ट में इस तरह लिखते हैं, देखिए रुपया, इसको शॉर्ट में इस तरह लिखते हैं रुपया, ठीक है।
तो नब्बे रुपया में देखिए एक रुपया में इतना किग्रा, तो नब्बे रुपये में इसको नब्बे से गुना कर देंगे, इसको नब्बे से गुना कर देंगे। तो देखिए एक जीरो एक जीरो कैंसिल हो गया, तीन तिया नौ, चार तिया बारह, चार दूनी आठ कट गया, तीन दूनी छः, छः किग्रा सेब मिलेगा। यानी नब्बे रुपया में कितना, छः किग्रा सेब मिलेगा। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं अतः नब्बे रुपया में छः किग्रा सेब खरीदेगी खरीदेगी। यानी कमला नब्बे रुपया में कितना सेब खरीदेगी, छः किग्रा, यानी छः किलोग्राम सेब खरीदेगी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगर सरसों तेल की कीमत चालीस रुपया प्रति किग्रा है तो चार सौ ग्राम तेल खरीदने में कितना खर्च होगा। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, सरसों तेल प्रति किग्रा मतलब एक किलो का चालीस रुपया लगता है, तो कहता है चार सौ ग्राम तेल खरीदने में कितना खर्च होगा। तो देखिए चलिए इसको हल करते हैं। एक किग्रा यानी किलोग्राम, इसको ग्राम में बदलेंगे तो एक को एक हज़ार से गुना करेंगे, क्योंकि एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम होता है। तो ये कितना हो गया, एक हज़ार ग्राम। चूँकि एक हज़ार ग्राम तेल का मूल्य क्वेश्चन में क्या दिया हुआ देखिए, प्रति किग्रा यानी एक किलोग्राम बराबर कितना हो गया, एक हज़ार ग्राम। तो एक हज़ार ग्राम तेल का मूल्य कितना दिया हुआ क्वेश्चन में, चालीस रुपया। इसलिए चार सौ ग्राम, चार सौ ग्राम तेल का मूल्य, तो देखिए चालीस बट्टा एक हजार गुना चार सौ, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो कट गया। अब देखिए एक जीरो एक जीरो कट गया, चार चार सोलह, यानी सोलह रुपया गया। चा, चार सौ ग्राम तेल का मूल्य कितना निकल गया, सोलह रुपया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। साठ संतरों का मूल्य चौवन रुपया, तो चौवन संतरों का मूल्य क्या होगा? चूंकि साठ संतरों का मूल्य चौवन रुपया, देखिए साठ संतरा का मूल्य कितना, यानी कीमत कितना है, चौवन रुपया। इसलिए एक संतरा, एक संतरा का मूल्य, एक संतरा का मूल्य क्या होगा? देखिए चौवन बट्टा चौवन बट्टा साठ, इतना रुपया एक संतरा का निकल गया। अब यहाँ देखिए कहता है चौवन संतरा का मूल्य क्या होगा? चौवन संतरों का मूल्य, देखिए एक संतरा का मूल्य इतना है तो चौवन का, यानी इसको चौवन से गुना कर देंगे तो देखिए दस छक साठ, नौ छक चौवन, कट गया। अब इसको गुना कर देंगे चौवन को नौ से, देखिए चौवन को नौ से गुना करेंगे, नौ चौका छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, तीन अड़तालीस, चार सौ छियासी। ठीक है, कितना आ रहा है? चार सौ छियासी बट्टा दस। तो देखिए एक जीरो इसको भाग देंगे तो एक अंक के बाद दशमलव लग जाएगा। पहले वीडियो में बता चुके हैं दशमलव के बारे में। तो अड़तालीस दशमलव छः रुपया, तो यह यहाँ जीरो आप अपने से लिख सकते हैं, यानी अड़तालीस रुपया साठ पैसा। ठीक है, देखिए डेढ़ रुपया कैसे लिखते हैं, एक दशमलव पाँच इतना रुपया, डेढ़ रुपया, ये एक दशमलव पाँच जीरो, इसको भी डेढ़ रुपया बोलेंगे, इसको भी डेढ़ रुपया। ठीक है, तो जीरो देने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो उसी तरह यहाँ अड़तालीस दशमलव छः आ रहा है तो जीरो आप अपने से दे दें तो कितना हो गया, अड़तालीस दशमलव छः जीरो, यानी अड़तालीस रुपया साठ पैसा चौ चौवन संतरों का मूल्य निकल गया। ठीक है, वीडियो यहाँ अंत करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।